अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Dr Tehreem Javaid और आपको अपने यूट्यूब चैनल में खुशामदीद कहती हूँ। आज का ये व्लॉग बहुत सारी इसमें लेटेस्ट सियासी हवालों से अपडेट्स हैं, लेकिन इस इन सब चीज़ों से पहले बात करेंगे FarrukhHabib साहब के हवाले से। हमने अपने पिछले व्लॉग में भी बात की थी, FarrukhHabib ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसके हवाले से हम ने बात की थी, वो आपने देखा होगा, काफ़ी तफसील से बात की थी। लेकिन शहबाज गिल साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बदतमीज़ी पर मुबनी एक चेहरा रह चुके हैं माजी में और तर्जुमान भी रह चुके हैं और और भी उनके कई हवाले हैं, लेकिन उनका जो सबसे बड़ा वजह शोहरत जो उनकी है वो है बदतमीज़ी और गालियाँ देना, गालम गलौच करना और ख़ास तौर पे औरतों के हवाले से घटिया किस्म के कमेंट्स पास करना। तो शहबाज गिल साहब को बहुत बुरा लगा है कि FarrukhHabib ने प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों की है <clears throat> और फिर उन्होंने पूरा वीलॉग खड़का दिया कि जी बहुत ज़्यादा FarrukhHabib ने तो इसने तो माजी में ये किया था, इमरान खान के साथ वो किया था। ये सब बातें जनाब शहबाज गिल साहब आराम से अपने घर में, अपने कमरे में, अमेरिका में बैठे कर रहे हैं और उनको ये नहीं पता कि FarrukhHabib के घर वालों पर क्या गुजर रही है। उसकी बीवी प्रेस कॉन्फ्रेंस से एक दिन पहले तक आलमी अदारों को दहाइयाँ देती हुई पाई गई, उसका बच्चा है, उसकी फैमिली है। भाई आपको इससे क्या लगे पड़े कि FarrukhHabib क्या बातें कर रहा है। FarrukhHabib के इस कदम को हम किसी भी तरह हमने नहीं सराहा, लेकिन शहबाज गिल जैसा बंदा जो यहाँ से मिन्नतें तरले करके अपना नाम निकलवा के पता नहीं कितनी दफ़ा एग्जिट कंट्रोल लिस्ट से आखिरकार फरार होने में कामयाब हुआ मिली भगत करके, और अब वहां से बैठकर लोगों को लेक्चर्स देता है वफादारी पे। भाई तुमने वफादारी क्यों नहीं दिखाई थी, क्यों बंदे के पुत्र बन गए थे और फिर बाद में क्यों तुम्हारी आवाज़ नहीं निकल, निकलती होती थी? तो ये लेक्चर्स खुद देने तो बहुत आसान होते हैं, लेकिन अपने आप को दूसरे की जगह रख कर देखना बड़ा ही मुश्किल होता है। अच्छा, इसमें एक वजह यह भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया है FarrukhHabib को, PTI के आम वोटर ने। उसकी वजह यह है, मैं सोशल मीडिया पे देख रही थी, उसकी वजह यह है कि जितने भी बाकी लोग थे उन्होंने बात की, जिस तरह उस्मान डार है या सदाकत अली अब्बासी ने बात की कि जी इमरान खान ने ज़हन साजी की थी, इमरान खान ने ये किया, इमरान खान ने वो किया। एक ने कहा कि जूम के सेशन में ये बात हुई थी, एक ने कहा कि जी वो तो हम मिलने गए थे आरिफ अलवी से, वहाँ ये बात हुई। लेकिन FarrukhHabib ने जो बातें की हैं ना, उसने कहा एक शैतान का रास्ता है और एक इंसान का रास्ता है, वाह वाह। तो इमरान खान को शैतान ही करार दे दिया और इस किस्म की बातें इमरान खान पे PTI का सपोर्टर नहीं सुनता भाई। PTI का सपोर्टर ये चीज़ें इमरान खान के बारे में बर्दाश्त नहीं कर सकता। आप ऑडियोस लेकर आए, क्या फ़र्क पड़ गया? आयला अली के साथ आप ऑडियोस लेकर आए, पता नहीं क्या क्या लेकर आए, क्या फ़र्क पड़ा? रिहाम खान से नून लीग वालों ने पूरी किताब ही लिखवा दी, क्या फ़र्क पड़ गया? तो देखें, सेलिब्रिटी सेलिब्रिटी होता है। इमरान खान की बतौर सियासतदान हम कभी भी तारीफ नहीं करते, लेकिन वो जो एक सेलिब्रिटी है ना, उसकी जो फैन फॉलोइंग है, उसको आप कल्ट का नाम दें या जो भी, लेकिन उससे आप इनकार नहीं कर सकते कि पाकिस्तान में इमरान खान को पसंद करने वाले, इमरान खान से मोहब्बत करने वाले लोग मौजूद। तो ये बैकलैश आया है FarrukhHabib पर, स्क्रिप्टेड और प्लांटेड और ये सारे उसके हवाले से नहीं बल्कि इमरान खान पे तनकीद के हवाले से। इमरान खान इस टाइम बहुत ज़्यादा मुश्किल में हैं, उन पे फ़र्द जुर्म उन पर शाह महमूद पे तो आयद नहीं की गई, लेकिन साइफर केस में उनके लिए बहुत ज़्यादा, आपको पिछले व्लॉग में भी इस पे बात की थी कि बहुत ज़्यादा उनको मुश्किलात का सामना है और बहुत ज़्यादा आगे जाकर उनकी मुश्किलात बढ़ सकती हैं। एक्सक्यूज़ मी। इसके अलावा कुछ मुश्किलात तो हैं जो इमरान खान ने अपने लिए खुद पैदा की और कुछ मुश्किलात ऐसी हैं जो उनकी माशाअल्लाह वुकला की टीम में लोग पैदा कर रहे हैं, जिनमें सरे फहरिस्त हैं शेर अफजल मरवत साहब। कुछ वुकला हैं जिस तरह सलमान सफदर हैं, शोएब शाहीन हैं, केस भी रिपेयर करते हैं, आकर दफा भी करते हैं टीवी शोज़ में और कोई ज़ाती गालम गलोच और लड़ाइयों में नहीं जाते जब तक दूसरा शख्स, जिस तरह उज़्मा बुखारी एक शो में आई हुई थी और शोएब शाहीन के साथ उनकी तू तू मैं मैं हो गई थी, तो जब तक दूसरा शख्स शुरू ना करे वो नहीं करते। अपना पॉइंट ऑफ व्यू देते हैं, सीधी बात करते हैं, कानूनी हवाले से बात करते हैं, पॉइंट्स क्लियर करते हैं। लेकिन दूसरी जानिब कुछ ऐसे वकील भी हैं जैसे शेर अफजल मरवत साहब हैं जो पार्टी से और हर स्ट्रेटजी से एक नई लाइन ही ले लेते हैं। अब यही बात हुई जब साइफर केस की समाअत हुई और साइफर केस की समाअत से बाहर आकर सलमान सफदर साहब उसको लीड कर रहे थे और शेर अफजल मरवत साहब पहले ही आगे बाहर, शायद जल्दी होगी, कोई काम से जाना होगा, तो पहले ही आगे बाहर और आकर कहते हैं कि जी वो तो इन्होंने, मैंने तो हिसाब लगाया कि ये तो नौ मई में भी फंसाने लगे हैं इमरान खान को। तो ये पीटीआई की लीगल टीम की जो कमियां हैं, जो ये स्ट्रेटजी फ्लॉड किस्म की नज़र आ रही है और हर बंदा अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे रहा है। सलमान सफदर साहब ने बाद में कहा कि वो बाद में बाहर आए, उन्होंने कहा कि मैं देखूंगा कि यार क्या कर सकते हैं कि ये इस किस्म की हरकतें क्यों की जा रही हैं और ना एक ही बंदा आए और एक ही बंदा बात करे। अच्छा, इसमें मैं एक और चीज़ को अप्रिशिएट करना चाहूँगी जिसमें हमने अपने पिछले व्लॉग्स में पहले हमने थोड़ा क्रिटिसाइज़ भी किया था, लेकिन नईम पंजूथा साहब जो एक बड़े यंग लॉयर हैं और पहले इससे पहले आप उनको देखा नहीं होगा आपने टीवी चैनल्स पे भी, लेकिन इमरान खान के केस को एक्सक्यूज़ मी इमरान खान साहब के केस को ना सिर्फ पूरी तरह फॉलो कर रहे हैं बल्कि उसको बहुत ही अच्छे तरीके से लेकर चल रहे हैं, दफा भी कर रहे हैं, जाकर इमरान खान से मिलते हैं, सारा केस डिस्कस करते हैं। तो ये बड़ी अच्छी चीज़ है, बजाय इसके कि आप मीडिया में सिर्फ पॉइंट स्कोरिंग करें, उसका कोई इमरान खान को आपके वकील होने का, कानूनदानी का आपको कोई फ़ायदा भी होना चाहिए। उसातज़ा का एहतजाज पंजाब में जारी है और पंजाबी बड़े खुश हैं कि ਛਿੱਤਰ ਛਿੱਤਰ ਪੈ ਰਹੇ ਨੇ हैं ਉਸਤਾਦਾਂ ਨੂੰ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਜ਼ਾ ਆ ਰਿਹਾ है, क्योंकि पंजाबी ये हमारी कौम बहुत खुश होती है ना कि बड़ा जी देखा है तो उनके रख दिया। मार्शल लॉ को भी हमेशा हम खुश आमदीद कहते हैं, छित्तर हमें वैसे ही बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अ, लेकिन बात यह है कि ये सारे बच्चे और जब स्कूल्स में नहीं जाएंगे, जब प्राइवेटाइज कर दिया जाएगा, ये जो टीचर है।
ये चलें दस हज़ार ना सही पाँच हज़ार कमा लेंगे, एक मिसाल दे रही हूँ मैं, सिर्फ एक मिसाल दे रही हूँ। तो लेकिन जो आपका बच्चा है, गरीब का बच्चा है, पंजाब का बच्चा है, वो कहाँ पढ़ने जाएगा? जो फ्री एजुकेशन तकरीबन वो हासिल कर रहा है बीस रुपये महाना पे, वो कैसे अफोर्ड करेगा चार हज़ार पाँच हज़ार महाना फीस देना? और ये जो हजूम है इंसानी, ये इंसानी हजूम जब सड़कों पर निकलेगा और ये भूखा नंगा जिसके पास ना कोई स्किल है, जिसके पास ना कोई तालीम है, ये हजूम क्या आप लोगों को बहा कर नहीं ले जाएगा? तो इस चीज़ के बारे में इस चीज़ के बारे में सोचना चाहिए मोहसिन नकवी साहब को भी, और ये जितने भी सियासतदान इस अमल में शरीक हैं, जिनमें ये एक बहुत बड़े सहाफ़त के अलमबरदार हामिद मीर साहब के भाई भी शामिल हैं और जो कि वज़ीर हैं, और मुर्तज़ा सोलंकी, ये मोहसिन नकवी, ये जितने भी लोग हैं जो निगरान काबीनाओं में शामिल हैं, इन सबको शर्म करनी चाहिए, इनको इस बेगैरती को होने से रोकना चाहिए, क्योंकि ना सिर्फ ये उसातिज़ा का मुआशी कत्ल है, बल्कि ये आप एक ऐसा हजूम क्रिएट करने जा रहे हैं जिसके आगे इस मुल्क में कुछ भी नहीं बचना। जब आपने गरीब के बच्चे का हर ख्वाब ही छीन लेना है, उसे सरकारी, अक्सर मैंने बकवास ये सुनी है, मुझे इस चीज़ पर बड़ा गुस्सा आता है कि जी वो सरकारी स्कूलों में कौन सा कोई पढ़ाई होती है, सरकारी स्कूलों में उस्ताद रखना क्या हुकूमत की जिम्मेदारी है या मेरी आपकी जिम्मेदारी है? वहाँ सहूलियात देना किसकी जिम्मेदारी है? जब ये सहूलियात कैंट्स में दी जा सकती हैं, जब ये सहूलियात मुल्क के बाकी इदारों में दी जा सकती हैं, जब वकीलों के चैम्बर से आप बिजली के कुंडे नहीं हटा सकते, तो ये सारा आपने जो गला काटना है वो गरीब का ही काटना है, उस्ताद का ही काटना है, बच्चों का ही काटना है। तो ये सिर्फ बकवास है। ये आपने सारी मराआत सिर्फ सी एस एस पास करके आने वाले लोगों को देनी है या फौजियों को देनी है, उसके अलावा इस मुल्क में कोई इंसान नहीं रहता। उसके अलावा अगर ये जो आप एक खलीज बड़ी करने जा रहे हैं ना प्राइवेट स्कूल्स में, जी आपको नहीं फील होता होगा, आपको नहीं पता चलता होगा कि प्राइवेट स्कूल आप अफोर्ड कर लेते होंगे, प्राइवेट कॉलेज यूनिवर्सिटी आप अफोर्ड कर सकते होंगे, लेकिन हर शख्स नहीं कर सकता, हर शख्स नहीं कर सकता। और अगर रियासत ने तालीम भी नहीं देनी, सेहत भी नहीं देनी, पंजाब के बहुत सारे जो हेल्थ के सरकारी अदारे हैं, बी एच यूज़ हैं या और बहुत सारी जगह हैं, वो प्राइवेटाइज हो चुके हैं और कुछ का करने का अमल जारी है। और वहाँ जितनी सहूलियात मिली हुई हैं ना, वो प्लीज़ आप देखें, विजिट करें और मुझे भी ज़रूर बताएं ताकि मेरे भी इल्म में इजाफ़ा हो। और ये एम टी आई के नाम पर खैबर पख्तूनख्वा में जो प्राइवेटाइजेशन और इंडिपेंडेंस का एक ड्रामा किया गया था, वहाँ जितनी सहूलियात बढ़ी हैं ना हेल्थ की, वो भी आपने प्लीज़ मुझे ज़रूर बतानी है कमेंट। अल्लाह हाफिज़।